नमस्तार दूस्तो स्वागत है आपका एडी टिक टॉक में घर बैठे टाइपिंग जॉब बहुत साय लोग करना चाहते हैं इंडिया में जाता लोग डेटा एंट्री का जॉब पसंद करते हैं लेकिन बहुत सारे ऐसे वेबसाइट होती है जो कि स्कैम होती है वो ऐसे जहाँ फस जाते हैं उनिके हल्प करने के लिए आज मैं एक ऐसे वेबसाइट पर जाओंगा जहां पर उन्हें बताओंगा कैसे आपको प्रोफाइल क्रियेट करना है कैसे आपको अप्लाई करना है डेटा एंट्री जॉब के लिए तो जरा साब इसकिप मत किजेगा इस वीडियो को step by step देखे सारा मैं details बताऊंगा तो चली मैं अपने computer screen पे ले चलता हूँ और आपको बताता हूँ कैसे आप घर बेटे typing job कर सकते हैं तो उस्तों हमागे अपनी website पे guru.com ये एक professional बहुत बड़ी freelancer company है जो कि online सबको job provide करती है जितने भी freelancer है यहाँ पे job करते है और जितनी भी बड़ी बड़ी company है वो इस पे अपना job update करती है, post करती है और उनको अच्छे तरीके से यहाँ पे job मिलता है यहाँ पे आप देश सकते है browse popular professional service programming development है, writing and translation है, design and art है और भी आपके field से जो भी related है आपको यहाँ पे service मिल जाएगी see all skills पे आप करेंगे तो आपको यहाँ पे सारा देख जाएगा किस field से आपको job चाहिए यहाँ पे लेकिन जो main job आता है typing का या फिर कोई copy paste का data entry का वो आता है writing and translation में तो आपको कैसे काम करना है चले मैं आपको बताता हूँ तो आपको मैं starting से बताने वाला हूँ आपको करना है sign up पे click अगर आप पहले से इस पे account create कर चुके हैं तो आप login करेंगे नहीं तो हम starting से बता रहे हैं हम sign up पे click करेंगे sign up पे click करने के बाद आपको इस पे click कर देना है कि I am not robot उसके बाद इसका next step open हो जाएगा अब यहाँ पे आपको अपने facebook, linkedin या फिर google से आप direct ground clear कर सकते हैं या फिर अपना name और email id डालके proceed पे click करना है आपको तो अपना name डालेंगे email id डालेंगे और I agree पे click करूँगा और proceed पे click कर दूँगा तो proceed पे click करने के बाद हमारे पास यह screen ओपने के आगया इसमें दो option है employer और freelancer employer profile में वही लोग click करेंगे जो की job provide करते हैं जैसे मुझे बहुत बड़ी company है बहुत ज़्यदा मेरे clients है में उनक lancer पे click करूँगा इस पे click करूँगा अपना password create करूँगा और proceed पे click कर दूँगा प्रोसीट पे click करने के बाद जो मैंने अपना email id डाला है उस पे four digit का एक code आया है अपना mail open करूँगा और वो code यहाँ पे देखूँगा और यहाँ पे type कर दूँगा type करने के बाद verify पे click क अब मुझी क्या करना है यहाँ पे अब यहाँ पे कुछ security questions है आपको इसको fill करना है जैसे example के लिए आप कोई भी इनमे से कोई question select कर सकते हैं जैसे what is your old date sibling name तो यहाँ पे मैं अपना ही name डाल दूँगा जैसे कुछ भी मुझे लगता या फिर अपने कोई sibling का name या फिर ऐसे यही example के लिए मैं अपना name यहाँ पे डाल के दिखा रहा हूँ बाकी भी सेम इसी type के तीन security question है आप उनको fill कर सकते हैं या फिर इस जो option को आप skip कर सकते हैं नीचे है skip this for now इस पे click कर देंगे जिसको आप बाद में भी fill कर सकते हैं तो हम skip this for now पे click करेंगे तो हमारे पास यह option आपणरी के आगया इसमें आपको क्या करना है अपना address डालना है अपना city डालना है country इंडिया ही रहेगा state आपको चलेक करना है zip code डालना है उसके बाद time zone automatic हो जाएगा और continue के देना है continue पर click करने के बाद आपके पास यह option अपने क्या गया इसमें आपको क्या करना है तो इसमें आपको अपना job profile create करना है जिसे कि मुझे आप data entry का चाहिए तो title में मैं data entry लिखतूंगा और description में data entry के बारे बताऊंगा कि मैं कैसा data entry काम करता हूं क्या क्या मेरी खासियत ह सेम इसी तरीके से आपने field के हिसाब से यहाँ पर title दे सकते हैं अगर आपको data entry करना चाहते हैं तो आप सेम इसी हिसाब से title दे सकते हैं फिर उसके बाद यहाँ पर जो third option है skills इसमें आपको data entry से related जितने भी skills है जैसे कि data entry हो गया typing हो गया transcribe हो गया तो हम यह सब select कर लेंग तो यहाँ पर मैंने दो skills और add कर दिये बाकी अगर और भी कोई आपना skills add करना चाहते हैं आप यहाँ पर add कर सकते हैं बाकी नीचे rate hour है तो आपका यहाँ पर rate select कर सकते हैं minimum one hour का दैसे आप चाहते हैं कि मैं एक घंटे किसी data entry पर काम करूं तो मैं एक घंटे का आठ डॉलर चार्ज करूंगो जो कि minimum है यहाँ पर minimum 8 डॉलर है इसकी नीचे आप enter नहीं कर सकते ठीक है आप अपना maximum डाल सकते हैं लेकिन minimum 8 डॉलर ही है आप इस होते हैं 6 या 5 ऐसा नहीं है यहाँ पर मैं 6 एंटर करता हूं तो यह rate हो जाएगा तो आपको minimum 8 डॉलर ही डालना है अगर मिज़े अगर कीज़े काम करवाना है तो मैं कोसिस करूंगा कि मैं कोई ऐसा बंदा पकुरूं जो कि पैसे कम चार्ज करता हो तो इस टार्टिंग में आप 8 डॉलर लिख लीजे 8 डॉलर भी पर आवर का बहुत है अगर आप 50 डॉलर डेली का का काम करेंगे तो आपका 35 मतल यहां पर इंदा नियुक्त करते हैं कि तो मीनिमर के 26 डॉलर में ही यहां तो आप अपने हिसाप से लगऄ कर सकते या फिर translation जैसा job हो गया तो यह category मैं select करूँगा और publish now पे click कर दूँगा अब publish now पे click किया तो यहाँ पे लिखा रहा है brevo you have listed your first service यहाँ पे मैंने अपना first service list कर दिया है और keep adding as many service as you want मतलब मुझे चाहिए किसी और field में भी job चाहिए जैसे मैं animation logo design पे भी करना चाहता हूँ तो यहाँ पे plus sign पे click करूँगा same उसी तरह process होगा मेरा एक और service create हो जाएगा जैसे logo design का और data entry का मेरा दो service हो जाएगा लेकिन यहाँ पे मेरा data entry का service हो गया है तो जब भी कोई इसको देखेगा कि मैंने इस type का profile create किया है वो मुझे contact करेगा और मेरे email पे mail आएगा तो आप अपना mail daily चेक करते रहें यहाँ पे एक और चीज़ आपको बता दू आपको अपना profile यहाँ पे जो भी profile photo है इसको अच्छे से complete कर लेना है portfolio में अगर आपने कोई पहले से data identity का काम किया है उसमें आप screen sort लेके add कर सकते हैं या फिर कोई website का link हो बता सकते हैं अगर आप fresher है तो आप वहाँ पे fresher भी update कर सकते हैं तो अगर आपको लगता है आप मुझे खुद से job search करना है दैसे कि मुझे नहीं चाहिए कि मुझे कोई mail कर रहे या फिर wait नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर find work है इस पर आप click करेंगे तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पर job search करना है जो भी आपको job लगता है मेरे हिसाब से है दैसे कि मुझे लगता है कि यह writer का job अच्छा लग रहा है तो send a quote पर मैं click करूँगा fix price है इनका धाइसो है धाइसो से नीचे ही देंगे इनका क्या है write for a 25 to 30 page report मतलब इनको क्या करना है 25 से 30 page का एक report तयार करना है और यह आपको धाइसो डॉलर के करीब यह pay करेंगे धाइसो डॉलर की बात करें तो यह सत्रह हजार होता है अगर आप एक या दो दिन में job कर देते हैं तो आप एक या दो दिन में ही सत्रह हजार रुपए कमा सकते हैं आप देखिए इस website पर ऐसा नहीं है कि आपको हमेशा कामी मिले अगर आप महिने भर में ट्राइ करते हैं आपको एक या दो काम मिल जाता है तो इसी तरह आपका रेटिंग बढ़ता रहेगा आप ज़्यादा फिलांस पाएंगे तो आप महिने का लाग डिल लाग भी कमा सकते हैं लेकिन लाग डिल लाग कमाने के लिए आपको द्रेदर यहाँ पर आप लगातार एक्टिव रहना पड़ेगा आपको चेक करना पड़ेगा कि डेली कौन कौन सा वर्क आता है एकाउंट बना के छोड़ देने से आपको जॉब नहीं मिलेगा बहुत लोग यह करते हैं कि प्रोफाइल बना दी आप छोड़ दिया मुझे जॉब बेल जाएगी फिर ऐसे ही चेक करते हैं एक दो मिनट नहीं जैसे आप किसी ततकाल का टिकेट बुक करने जाते हैं दो मिनट में टिकेट निकल जाती है ततकाल रेलवे के टिकेट का जैसे होता है वैसे फिल्ルांस में भी आपको active रहना है आप अपना एक घंटे दो घंटे फिक्स कर लेज़े कि एक घंटे दो घंटे लगा पर active रहूँगा और चेक करता रहूँगा कौण सा वर्क आ रहा है Wikipedia पे सर्च कर सकते हैं, guru.com ये 1998 से ये एक्टिव है ये वेबसाइट और बहुत ही ट्रस्टेड है हर तरह से आपको ये पेमेंट करती है जो भी आपने टाय का फिल्लांस करते हैं आप जाके research भी कर सकते हैं तो यहां आज किस वीडियो मेंने दुस्तो बताया कैसे आप guru.com पे apply कर सकते हैं सारा में स्टेफ्स बता दिया हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताई ये वीडियो आपको कैसी लगी अगर आप हमें है चैनल पे नए आया है तो subscribe जरूर किजेगा दोस्तो आज किसी वीडियो दोस्तो इतना ही है आऊँगा नए वीडियो में किसी बहुत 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 बहुतरीन टॉपिक के साथ धन्यवाद पहुत बहुत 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 है ये आप है तो एटोस्तो पहुत है और किसी बहुत आप है चैनल